नमस्कार दोस्तों प्रस्तुत है सुबद्रकमारी चोहान की एक बहुत ही सुपरसिद कहानी जिसका नाम है कदम के फूल बहुत ही अच्छी कहानी है इसे अंत तक जरूर सुनें कहानी अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़े से एक लाइक और चैनल को सब्सक्राब जरूर कर लेना चली कहानी सुनते हैं बहुत ही लो मैं ले आया सच ले आये कहां मिले अरे बड़ी मुश्किल से ला पाया बहुत है तो मजदूरी ले लेना क्या दोगी तुम जो मांगो पर मेरी मांगी हुई चीज मुझे दे भी सकोगी क्यों न दे सकोंगी तुम मेरी बस्तू मेरे लिए ला सकते हो तो क्या मैं तुम्हारी इच्छित बस्तू तुम्हें नहीं दे सकती नहीं भोजी ना दे सकोगी फिर क्यों ना हक कहती हो अब तुम ही ना लेना चाहो तो बात दूसरी है पर मैंने तो कह दिया कि तुम जो मागोगे मैं बही दूँगी अच्छा अभी जाने दो समय आने पर मांग लूँगा कहते हुए मोहन ने अपने घर की राह ली दूर से आते हुई भामा की सास ने मोहन को कुछ दोने में लिए हुए घर के भीतर जाते हुए देख लिया था किन्तु वो जियों ही नजदीक पहुँची मोहन दूसरे रास्ते से अपने घर की तरफ जा चुका था बे मोहन से कुछ पूँच न सकी पर उन्होंने ये सब अपनी आँखों से देखा था कि मोहन कुछ दोने में लाया है किन्तु क्या लाया है ये ना जान सकी घर आते ही उन्होंने बहुँचा मोहन दोने में क्या लाया था भामा मन ही मन मुस्कुराई और बोली मिठाई बुढिया गुस्थे से तिलमिला उठी बोली इतना खाती है दिन भर बक्री की तरह मुझ चला ही करता है तेरा फिर भी पेट नहीं भरता बाजान से भी मिठाई मगा मगा के खाती है अभी मैं न देखती तो क्या तू कभी बतलाती भामा मुस्कुराते हुए बोली तो बतलाती क्यों? कुछ बतलाने के लिए थोड़े ही मंगवाई थी क्यों? क्या मैं घर में कोई चीज ही नहीं हूँ? तेरे लिए तो मिठाई के लिए पैसे है मैं चार पैसे दान दक्षना के लिए मागूं तो सदा मुझे ना ही निकलता है तेरा आदमी है तो मेरा भी तो बेटा है क्या उसकी कमाई में मेरा कोई हकी नहीं मुझे तो दो-चार सूखी रोटी छोड़ कर कुछ भी नसीब न होता और तू मिठाई मगा मगा के खाए कर लिए जितना तेरा जी चाहे भगवान तो उपर से देखी रहा है बो तो सजा देगा ही भामा मुस्कुराते हुए क्यों कोस रही हो माजी मिठाई एक दिन खाही ली तो क्या हो गया अभी रखी हूँ तुम भी ले लेना चल रहने दे अब इन मीठे पुछकारों से किसी और को भेकाना मैं तेरे हाल सब जानती हूँ तू समझती होगी कि तू जो कुछ करती है वो कोई नहीं जानता मैं तो तेरी नस नस भहचानती हूँ दुनिया में बहुत सी औरतें देखी है पर सब तेरे तले तले मुस्कुराते हुए सब मेरे तले तले ना रहेंगी तो क्या करेंगी मेरी बराबरी कर लेना मामूली बात नहीं है मैं ऐसी वैसी थोड़े ही हूँ और किरोधा गया और बोली मारूंगी भी तो मुझे कौन रोक लेगा मैं गंगा को मार सकती हूं तो क्या तुझे मारने में मेरा कोई हाथ पकड़ लेगा मारो देखती हूं कैसे मारती हो मुझे वो बहु न समझ लेना जो सास की मार चुपचाप सहे लेती हैं तो क्या तू भ पहाई तेरी इस तरी की मार सहे कर अब मैं घर में न रह सकूंगी, मुझे अलग जोपड़ा डाल दे, मैं बहीं पड़ी रहूंगी, जिसे घर में बहु सास को मानने के लिए खड़ी हो जाए, बहां रहने का धरम नहीं, ये कहते कहते माजी जोर से रोने लगी, भामा ने दे और की क्या सहूंगी, चुप चाप ना सहेगी, तो मुझे भी मारेगी न, बही बात तो हुई, ये मखमल में लपेट लपेट कर कहती है, तो क्या मेरी समझ में नहीं आता, माजी के जोर जोर से रोने के कारड़, आस पास की कई इस तरियां एखटी हो गई, कई भामा की तर गर के भीतर चली गई, भामा ने सुना, माजी आस पास बैटी होई इस तरियों से कह रही थी, आप तो दोना भर भर मिठाई मगा मगा कर खाती है, और मैंने कभी अपने लिए पैसे धिले की चीज के लिए भी कहा, तो फोरन ही टका सा जवाब दे देती है, कहती है, पैसा ह नहीं तो कुते की तरह भूंका करो, ये मेरा इस घर में हाल है, आज भी दोना भर मिठाई मंगवाई है, मैंने जराही पूछा तो मारने के लिए खड़ी हो गई, कहती है, मेरे आदमी की कमाई है, खाती हूँ किसी के बाप की नहीं खाती, उसका आदमी है, तो मेरा भी तो पुष्यार है, पड़ी लिखी है, तो क्या हुआ, अकल तो कोड़ी के बरावर नहीं, तुमने भी नोः महीने पेट में रखा, तुम्हारा तो सोले आने हक है, बहू को बेटा मा के लिए लॉंडी बना कर लाता है, वो तुम्हारे पैर दबाने और तुम्हारी सेबा करने के लिए है हमारा नंदन तो जब तक बहु मेरे पैर नहीं दबा लेती उसे अपनी कोटरी के अंदर ही नहीं आने देता अपना ही माल खोटा हो तो परखने बाले का क्या दोश बेटा ही सपूत होता तो बहु आज मुझे मानने दोड़ती गंगा पिरसाद गाउं की प्राइम लिना जानी किसकी किसकी खुशामत करनी पड़ती थी फिर भी नौकरी पाने की उन्हें बहुत कम उम्मीन थी इधर बे कई मास से बेकार बैटे थे भामा के पास कुछ जेबर थे जो हर माह गिर्मी रखे जाते थे और किसी पिरकार काट कसर करके घर का खर्च चलता था भा को उचल कर ही पेट भल लिया करती रूपी पैसों की तंगी के कारण घर में पिराया रोज ही इसी पिरकार कलह मची रहती थी जब ओ गंगा पिरसाद जी दिन भर की दोड़ धूप के बाद थके हारे घर लोटे तो मा जी आंगन में लेटी हुई थी और बहुत ही जादा उ था पेट कभी न करते थे मा को उधास देकर बेमा के पास जा कर बैठ गए पढ़ से मा के गले में बाहें डाल दी पूछा कियो मा आज उधास क्यों है क्या कुछ तबियत खराब है नहीं अच्छी हूँ कुछ तो हुगा है मा तू उधास है अब मा जी से ना रहा गया फू कि अब मैं इस घर में न रह सकूंगी, मेरे लिए अलग जोपड़ा बनवा दे, बहीं पड़ी रहूंगी, जी में आबे, तो खरच भी देना, नहीं तो मांग के खा लूंगी, क्यों मां, क्या कुछ जगड़ा हुआ है, सच सच कहना, आज ही क्या है, ये तो तीसो दिन की बा खाती हूँ, अपने आदमी की कमाई खाती हूँ, कुछ हो तुमारे बाप का तो नहीं खाती, जब मैंने कहा कि तेरा आदमी है, तो मेरा भी तो बेटा है, उसकी कमाई में मेरा भी हक है, तो कहती है कि जब तुमारा हक था, तब था, अब तो सब मेरा है, जादा बोलोगी, तो मार के घर से निकाल दूँगी तो बाबा तेरी औरत है तू ही उसकी मार सै मैं मांग के पेट भले ही भर लूँ पर बहु के हाथ की मार ना खाऊंगी गंगा पिरसाद अब ना सह सके बोले बहु तुझे मारेगी मैं ही ना उसके हाथ पेर तोड़ कर डाल दू कहते हुए मैं हाथ से लकड़ी उठा कर बड़े गुस्ते से भीतर गए भामा को डाट कर पूँचा क्या मगाया था तुमने मोहन से गंगा पिरसाद के इस पिर्शन के उत्तर में कदम के फूल थे भाया कहते हुए मोहन ने घर में पिर्वेश किया तब तक भामा ने दोना उठा कर गंगा पिरसाद के सामने रख दिया था दोना में आट दस पीले पीले गोल गोल बेसन के लड़ूँ की तरह कदम के फूलों को देकर गंगा पिरसाद को हसी आ गई मोहन ने दोने में से एक फूल उठा कर कहा कितना सुन्दर है ये फूल भोजी तो दोस्तो ये कहानी थी सुबद्रा कुमारी चौहान की जिसका नाम था कदम के फूल कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना अच्छी लगी हो तो प्लेज एक लाइक और चैनल को सब्सक्राब जरूर कर लेना मिलते हैं अगली किसी नई कहानी में